Hello everyone, welcome back to the Pharmacy India students. So आज इस वीडियो में हम एक सबसे इंटरेस्टिंग टॉपिक और जो हॉट टॉपिक मैं कह सकता हूं उसके बारे में आज मैं डिस्कस करूंगा, that is your PM internship scheme. Yes, काफी दिन से हमें बहुत सारे मैसेजेस आ रहे थे कि सर ये पीएम Internship स्कीम है क्या। तो सबसे पहले मैं यहां पर बता दूं, ये जो पीएम Internship स्कीम है ये हमारी गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के थ्रू स्टार्ट की गई है, ministry of corporate and affairs के तहत। अब इस सर इस इंटर्नशिप में होने वाला क्या है तो मैं यहां पर बता दूं, देखिए काफी स्टूडेंट्स ऐसे होते हैं जो कॉलेज में होते हैं और मेनली वो इंटर्नशिप करना चाहते हैं पर उनको कहीं लिंक नहीं मिल पाता। कई बार ऐसा हो जाता है कि उनको अपना स्टडीज विदाउट इंटर्नशिप कंप्लीट करना पड़ता है। तो इंटर्नशिप एक ऐसी चीज है जो आपकी फाउंडेशन को, जो आपके कोर्स को और भी मजबूत करेगी। तो अब यहां पर अगर मैं बात करूं कुछ कंपनीज की, कंपनीज में अप्लाई कैसे करना है, पर उससे पहले मैं यहां पर आपको बताऊंगा एलिजिबिलिटी की। देखिए यहां पर अगर आपको पीएम Internship स्कीम के तहत मेनली अप्लाई करना है तो आपकी एज हमारी 21 टू 24 होनी चाहिए। उसी के बाद एजुकेशन, एजुकेशन यहां पर बोलना है, बोला गया है कि आप मेनली एनरोल्ड होने चाहिए किसी कोर्स में। जॉब स्टेटस, आप मेनली अभी आप जब जॉब नहीं कर रहे हो तो उसके तहत आप इंटर्नशिप कर सकते हैं। मतलब ऐसा नहीं कि कोई जॉब करते करते इंटर्नशिप करे, नहीं। उसी के बाद यहां पर एक और कंडीशन दे दी गई है कि आपकी फैमिली में कोई person eight lakh rupees per annum से ज्यादा नहीं कमा रहा हो और किसी की गवर्नमेंट जॉब ना हो तो आप इस मेनली इस चीज के लिए एलिजिबल है। उसी के साथ अब मैं यहां पर बात करूं पीएम इंटर्नशिप में आपको क्या-क्या चीजें मिलने वाली है। ये जो इंटर्नशिप है ये आपकी 12 महीने की रहने वाली है इंडियाज की, इंडियाज टॉप कंपनीज में। उसी के बाद यहां पर एक सबसे अच्छी बात कि जब आप इंटर्नशिप कर रहे होंगे तो आपको पांच हजार रुपए per month as an stipend कह लो, एज एन स्कॉलरशिप कह लो, वो मिलेगा। उसी के बाद जैसे ही आप ज्वाइन करते हैं तो आपको वन टाइम सिक्स थाउजेंड रुपीज मिलेगा। मींस पहले महीने आपको ग्यारह हजार रुपए मिलेगा, उसके बाद पर मंथ आपको पांच हजार मिलेगा और एक साल के लिए आपको इंश्योरेंस मिलेगा अंडर प्रधानमंत्री जीवन ज्योति बीमा योजना और प्रधानमंत्री सुरक्षा बीमा योजना। ये जो इंश्योरेंस है ये आपका पूरा एक साल तक रहेगा। जैसे ही आपका इंटर्नशिप डिसकंटिन्यू होगा तुरंत ये भी आपका डिसकंटिन्यू हो जाएगा। अब मैं यहां पर बता दूं बहुत सारे सेक्टर्स हैं जो कि मेनली इसमें पार्टिसिपेट कर रहे हैं। जैसा कि आप देख रहे हैं फार्मास्यूटिकल, फार्मास्यूटिकल्स में आप देखिए यहां पर बहुत बड़ी companies Glenmark, Sun, Sun Pharma, doctor Reddy's laboratory and Alembic भी पार्टिसिपेट कर रही हैं। अब यहां पर एक सबसे अच्छी बात कि आप और अच्छे से पता करना चाहते हैं तो आप कैसे पता करेंगे कि कौन-कौन सी कंपनीज हैं, तो यहां पर आप जैसे जाएंगे पार्टनर कंपनीज पे, तो यहां पर आपको एक पीडीएफ मिल जाएगी और आप यहां पर अगर टाइप करेंगे फार्मा तो आपको यहां पर देखिए यहां पर मिल जाएगा सन फार्मा लेबोरेटरीज लिमिटेड, दूसरा मिल जाएगा ग्लेनमार्क, उसी के बाद मिल जाएगा मैनकाइंड, हमारा सन फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्री लिमिटेड, मैक्लॉइड्स और ऑरबिंदो, और उसी के बाद एलम्बिक, उसी के बाद इंटास फार्मास्यूटिकल लिमिटेड और ग्लैंड फार्मा लिमिटेड, ठीक है, अजंता फार्मा लिमिटेड, टॉरेंट और गैलेक्सोस्मिथक्लाइन, एमक्योर और सुवेन फार्मास्यूटिकल, पिरामल, ठीक है, सन। तो ये टोटली मैं आपको बता दूं अराउंड 15 कंपनीज हैं फार्मा इंडस्ट्री की, ठीक है, जिसके थ्रू आप अप्लाई कर सकते हैं। तो एक सबसे अच्छा मौका है फार्मा स्टूडेंट के लिए। तो अब यहां पर बात आती है कि सर इसके लिए हमें अप्लाई कैसे करना है। तो आपके सामने कुछ इस तरह का एक होम स्क्रीन ओपन होगा, पीएम इंटर्नशिप स्कीम, याद रखिएगा। उसी के तहत अब आपको यहां पर सबसे पहले मैं बता दूं लॉगिन बटन पर क्लिक करना है। लॉगिन बटन पर अब जैसे ही आप लॉगिन बटन पर क्लिक करेंगे तो यहां पर आपको अपना आधार कार्ड वाला जो मोबाइल नंबर है जिस पर आपका ओटीपी आता है उसको यहां पर डालना है और आपको यहां पर I confirm that the mobile number I am providing link to my Aadhaar, ठीक है, वो चीज आपको करनी है। उसी के बाद आपको यहां पर ओटीपी डालना है जो कि आपके मोबाइल नंबर पर आएगा एसएमएस के तहत। यस, एसएमएस के तहत आपका मोबाइल, आपके मोबाइल नंबर पर आएगा, ठीक है। उसी के बाद कुछ इस तरीके का प्रोफाइल आपका सुन-, अ, खुलेगा, I consent to the use my Aadhaar detail for PM internship scheme, तो यहां पर आपको एग्री कर देना है। उसी के बाद नेक्स्ट स्टेप, यहां पर एक पासवर्ड आपका, जैसे ही आप उस पर I agree पर क्लिक करेंगे तो एक पासवर्ड जो है वो आपके एसएमएस के तहत आपके मोबाइल फोन पर जाएगा, वो ऐसे, वो यहां पर आपको डालना है और फिर आपको अपना एक पासवर्ड बनाना है। अब जैसे कि यहां पर पासवर्ड बोला गया है कि पासवर्ड जो है वो 8 कैरेक्टर का होना चाहिए, ठीक है, एक अपर केस होना चाहिए, लोअर केस होना चाहिए, एक डिजिट होना चाहिए, एक स्पेशल कैरेक्टर होना चाहिए। अब जैसे कि पासवर्ड का मैं बता देता हूं, ठीक है, यहां पर आप कर सकते हैं लेट सपोज, अ, वर्मा कर दीजिए, वी कैपिटल और स्मॉल कर दीजिए, बाकी ये मेनली एक स्मॉल हो गया, चार स्मॉल हो गया, एक अपर हो गया, ठीक है। फिर उसके बाद एट द रेट कर दीजिए, ठीक है, थ्री टू वन कर दीजिए। तो ये अपर केस हो गया, ये लोअर केस हो गया, ये स्पेशल कैरेक्टर हो गया, ये डिजिट्स हो गए, नंबर हो गए। तो आपको यहाँ पर अपना पासवर्ड क्रिएट कर देना है। उसी के बाद आपका कुछ यहाँ पर इस तरीके से एक मेनली ओपन होगा कैंडिडेट का प्रोफाइल। देखिए यहाँ पर अगर आपकी सारी डिटेल डिजी लॉकर में है तो वो वहां पर आपका आराम से कंफर्म हो जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पर आपका पर्सनल डिटेल आएगा। पर्सनल डिटेल में नाम होगा, नाम होगा, फोटो होगा, ठीक है, फोटो होगा, आधार कार्ड होगा, आधार कार्ड नंबर होगा, एड्रेस होगा, ठीक है, एड्रेस होगा, एक परमानेंट एड्रेस होगा, एक कॉरेस्पॉन्डेंस एड्रेस होगा, परमानेंट जहां पर जो आधार कार्ड में डला है, कॉरेस्पॉन्डेंस में जो जहां पर आप अभी रह रहे हैं। फिर उसी के बाद कॉन्टैक्ट डिटेल, ठीक है, मेनली आपका मेल आईडी मांगेंगे, आपसे कॉन्टैक्ट नंबर मांगेंगे, ठीक है। और फिर उसी के बाद एजुकेशनल डिटेल, एजुकेशनल डिटेल में आपसे टेंथ, ट्वेल्थ और आप अभी क्या कर रहे हैं उसका कंप्लीट डिटेल। तो कोशिश करिएगा एजुकेशनल डिटेल भरने से पहले आपके पास सभी चीज की पीडीएफ हो, पीडीएफ शायद पीडीएफ भी वो बाद में अपलोड करवा लें या पहले भी करा सकते हैं, ठीक है। बैंक डिटेल जिसमें आपका स्टाइफंड आएगा, जो मैं आपको डिस्कस किया था पांच हजार रुपए जो पर मंथ आएगा, उसके लिए आपको अपना बैंक डिटेल यहां पर डालना होगा, ठीक है। स्किल्स एंड लैंग्वेज यहां पर उसके बाद आपका एक ऑप्शन खुलेगा स्किल्स एंड लैंग्वेजेस में, तो यहां पर ये आपका मेनली पूरा कंप्लीट हो जाएगा। तो ये आपका मेनली एक नॉर्मल प्रोसेस है। उसी के बाद मेनली आपको आधार कार्ड नंबर, ठीक है, फिर उसके बाद ओटीपी डालना होगा, ठीक है। मेनली ये चीज आपको करनी ही होगी और इसके तहत आप अपना एप्लीकेशन प्रोसेस कर सकते हैं। आई होप आपको ये चीजें समझ में आई होगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, टिल देन जुड़े रहिए। जय हिंद, जय भारत।